Namskar dosto, मैं हैत मोहम्मद आपके अपने यूट्यूब चैनल टेक्निकल गेन में आपका स्वागत करता हूं। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा Original display और Copy display में क्या डिफरेंस होते हैं। इसके कई नाम से भी जाना जाता है। इसको combo folder या display भी कहते हैं। हमारे मोबाइल का फोल्डर टूट जाता है तो हम किसी मोबाइल शॉप पे जाते हैं और इसका फोल्डर चेंज करवाते हैं, लेकिन हमें ये पता नहीं होता है कि जो है इसमें जो फोल्डर लगा हुआ कॉपी है या ओरिजिनल। हम मोबाइल लेके चले आते हैं। और कभी-कभी ऐसा भी होता है जो मोबाइल का फोल्डर लगा होता है कॉपी रहता है और हमको हम जो पैसा देते हैं वो ओरिजिनल का प्रिंट करते हैं, जिससे हमें बहुत हानि होती है। तो चलिए हम इसकी पहचान बताते हैं। Original folder को तिरछा करके ऐसे देखने पर, व्यू एंगल से देखने पर एकदम ठीक ठाक दिखाई देता है, जबकि Copy display में तिरछा करके देखने पर धुंधलापन दिखाई देता है। आइए हम आप लोगों को कुछ फ़ोटो का सैंपल दिखाते हैं जिससे कंफ्यूजन क्लियर हो जाए। दोनों display में बहुत अंतर दिखाई दे रहा है। Copy display की ब्राइटनेस बहुत कम है, Original display की ब्राइटनेस अधिक है। ओरिजिनल में फुल कलर दिखाई दे रहे हैं, जबकि कॉपी में हल्का कलर दिखाई दे रहा है। Copy display में हल्का धुंधला दिखाई देता है, जबकि ओरिजिनल में ऐसा नहीं दिखाई दे रहा है। ओरिजिनल में सफ़ेद और ब्लैक पूरी तरह दिखाई दे रहे हैं, जबकि कॉपी में हल्का नीलापन दिखाई दे रहा है। Copy display मोटी होती है, जिससे बॉडी में फिटिंग करने में प्रॉब्लम होती है। जैसा कि मैं कैमरे में दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ, ये उठा रहता है, बॉडी से के ऊपर उठा रहता है, जो ज़रा से भी गिरा या दबाव पड़ा टूट जाता है। Copy display के पीछे ये जो आईसी लगी हुई है ये मोटी होती है, जो कि फिटिंग करने में बहुत प्रॉब्लम करती है। ये बॉडी में उठा रहता है और जब इसको हम बॉडी में फिट करते हैं तो उठने की वजह से ये ठीक से बैठ नहीं पाता है, जिससे जल्द से जल्द display हमारी टूट जाती है। ऊपर से देखने पर सेम दिखाई देगा। Copy display में ये display नीचे से छोटा रहता है, जो बहुत ही कम कॉस्टली होता है, जो कि बहुत सस्ता प्राइस का मिलता है और जो कि हमें पता नहीं रहता हमारे display में जो मोबाइल में जो फोल्डर लगा हुआ है वो ओरिजिनल है या कॉपी में, इसलिए ऊपर से सेम दिखाई देगा। Copy display में battery की खपत ज़्यादा होती है।
Original display पतला और टच मोटा होता है, जो जल्दी गिरने पर टूटता नहीं है। जो ये display है परफेक्ट तरीके से बॉडी में बैठा हुआ है। जैसा कि मैं video में दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ, ये उठा हुआ नहीं है, जो गिरने पर आसानी से टूटता नहीं है। इसके नीचे जो आईसी लगी हुई होती है वो परफेक्ट साइज़ की होती है, जो बैठने में बहुत मदद करती है, जो बहुत आसानी से बैठ जाता है। और इसका display भी परफेक्ट साइज़ का होता है। यह display थोड़ा महंगा होता है, लेकिन इसमें battery बहुत कम खपत होती है।
और सेकेंड और थर्ड क्वालिटी display अपने मोबाइल में मत लगवाइए, क्योंकि ये display सिर्फ देखने के लिए display होता है। इसमें कलर और जो सब कुछ होते हैं बहुत ही धुंधले दिखाई देते हैं। अभी मैंने ओजी फुल display और copy display में डिफरेंस बताया और एग्जांपल देकर मैंने समझाने की कोशिश की कि कौन सा display बेटर होता है। मेरा अपना मानना है कि ओजी सबसे बेस्ट display होता है। अगर आप फोल्डर लगवाते हैं तो कॉपी की फर्स्ट कॉपी लगवाइए, जो कि सेकेंड और थर्ड कॉपी मत लगवाइए, जो कि ये बहुत ही सस्ते प्राइस का होता है। अगर video अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और बेल आइकन को ऑन कर दीजिएगा, जो हमारी video सबसे पहले आप सब देखें। लाइक ज़रूर करिएगा। Thanks.